नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका एक बार फिर चैनल MoX में। Crypto news में आज सबसे बड़ी न्यूज़, Polygon मैटिक ने फ्लिपकार्ट के साथ में partnership की है भारत में वेब थ्री को आगे बढ़ाने के लिए। अभी फ्लिपकार्ट भी रेस में शामिल हो गया है, तो मैटिक दिन ब दिन अपना ग्रोथ कर रहा है। इस बीच इथेरियम के फाउंडर विटालिक बुटेरिन ने लोगों को ये सलाह दी है कि हमेशा टेक्नोलॉजी को देखकर Crypto में किसी प्रोजेक्ट में इन्वेस्ट करें, ना कि प्राइस को देखकर। तो आपकी सलाह हमें मंजूर है, लेकिन पहले टेक्नोलॉजी को दिखाते हैं और बाद में बैंक्रप्सी फाइल करते हैं, उनका क्या? तो ये भी एक सवाल है। तो चलते हैं अपनी तीसरी न्यूज़ की तरफ। FIAT अपना Metaverse based store लॉन्च कर रहा है। उससे उनका कहना है कि कार को रिव्यू करने के लिए ये टेक्नोलॉजी ज़्यादा इंटरेक्टिव होगी। तो मार्केट को इफेक्ट करने वाली न्यूज़ इतनी है। अभी चलते हैं हम बिटकॉइन की एनालिसिस के ऊपर, जहां बिटकॉइन अभी सत्रह हज़ार तीन सौ तेरह डॉलर के ऊपर ट्रेड कर रहा है। और हमने पिछली वीडियो के अंदर बात भी किया था कि यहाँ पर सत्रह हज़ार पाँच सौ का एक लेवल है, वो अहम लेवल है। यहाँ पर सत्रह हज़ार पाँच सौ के पार अगर बिटकॉइन जाता है तो वहाँ से एक बड़ी रैली की संभावना हमें नज़र आ रही है। लेकिन अगेन यहाँ पर सत्रह हज़ार पाँच सौ, सत्रह हज़ार चार सौ के बीच में जहाँ पर अगर रिजेक्शन मिलता है तो वापस से यहाँ पर हमें चार सौ से पाँच सौ डॉलर का ब्रेकडाउन मिल सकता है। हालांकि पिछले तीन दिन से सत्रह हज़ार के लेवल के वो छू रहा है बिटकॉइन, वापस से नीचे आ रहा है और फाइनली यहाँ पर सत्रह हज़ार तीन सौ के लेवल को क्रॉस करके बिटकॉइन अभी ट्रेड कर रहा है। तो ये एक अच्छा साइन है, पॉजिटिव साइन है। आने वाले समय के अंदर मार्केट के अंदर एक बुल रन शुरू हो सकता है। लेकिन हम सत्रह हज़ार पाँच सौ तक कोई भी अपनी स्ट्रेटेजी चेंज नहीं करेंगे। जैसे हमने प्रीवियस वीडियो के अंदर बताया वही स्ट्रेटेजी हम इसके अंदर फॉलो करेंगे। और टेलीग्राम चैनल के ऊपर हमने जो माना का कॉल दिया था उसके अंदर टेन परसेंट प्रॉफिट के साथ में उसमें टारगेट हिट हुआ है। तो अगर आपने टेलीग्राम चैनल ज्वाइन नहीं किया तो आप लिंक डिस्क्रिप्शन के अंदर दिया हुआ है, वहाँ से आप ज्वाइन कर सकते हैं। तो बिटकॉइन के अंदर अभी अच्छी खासी स्ट्रेंथ देखी जा रही है, वीकनेस नज़र नहीं आ रही है। और मैं अगर प्रीवियस चार्ट भी आपको दिखाऊं तो आप देख सकते हैं यहाँ पर पूरा ट्रेंड जो हमने काफ़ी वीडियो के अंदर बताया हुआ है कि ट्रेंड हमारा पॉजिटिव है, अप ट्रेंड ही है। तो यहाँ पर हम अगर शॉर्ट करके चलते हैं तो वो हमारे लिए घातक साबित हो सकता है। तो अगेन हम सेम अपनी स्ट्रेटेजी के साथ में ही काम करेंगे और वेट करेंगे सत्रह हज़ार पाँच सौ के लेवल का। तो दोस्तों वीडियो के अंदर बस इतना ही, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो के अंदर। तब तक के दोस्तों थैंक्स फॉर वॉचिंग, जय हिंद।